Hello students, Taxagene Biology में स्वागत है। तो शुरू करें आज का हम लोग प्रैक्टिस सेट। आज के प्रैक्टिस सेट में भी पाँच क्वेश्चंस हैं, लेकिन ये पाँच क्वेश्चंस अलग-अलग तरह के हैं। कुछ मैचिंग टाइप हैं, कुछ फिगर बेस्ड हैं, कुछ स्टेटमेंट वाइज हैं। तो चलिए इनको प्रैक्टिस करते हैं ताकि NEET में किसी भी तरह का क्वेश्चन आए तो आप घबराएँ नहीं और उन सबको सही से सॉल्व करें। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, match the following and choose correct option. एक तरफ कॉलम वन में आप न्यूट्रिएंट्स देख रहे हैं, दूसरी तरफ कॉलम टू में फंक्शंस है। तो न्यूट्रिएंट्स क्या-क्या है वो हम लोग देख ले। न्यूट्रिएंट्स है magnesium ion, zinc ion, potassium ion और H two P O four minus, ये सारे न्यूट्रिएंट्स हैं। दूसरी तरफ फंक्शन आपका है, पहला मैग्नीशियम आयन है, उसके सामने दिया है एक्टिवेटर ऑफ डिहाइड्रोजिनेस। दूसरा है जिंक के सामने दिया है activator of both R U B P and carboxylase. तीसरे के सामने दिया है required for all phosphorylation reaction. और चौथा है plays an important role in opening and closing of stomata. तो हमें करेक्ट मैच करते हुए इसका सही ऑप्शन इसमें से ढूंढना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोगों को ये पता है कि activator of dehydrogenase, dehydrogenase enzyme को कौन एक्टिवेट करता है, ये आपको एकदम याद होना चाहिए। That is zinc ion, Z N two plus, यानी कि बी का वन होना चाहिए। अब आप देख रहे हैं कि जो ऑप्शंस दिए हुए हैं इसमें बी का पहला ऑप्शंस में फोर है और बाकी के तीन ऑप्शंस में वन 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 है, यानी कि अब पहला वाला ऑप्शन तो आपका ऐसे ही रिजेक्ट हो गया, ये तो होगा नहीं। अब इन तीन में आपको ढूंढना है सही जवाब। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं, activator of both R U B P carboxylase, R U B P और कार्बोक्सिलेज दोनों का एक्टिवेटर। तो ये आप बताएँ जरा किसमें हम लोगों को देखने को मिलता है। तो ये कौन करता है, magnesium. Yes, magnesium is the activator of both R U B P carboxylase, यानी कि ए का क्या ऑप्शन होना चाहिए, टू होना चाहिए। तो पहला वाला तो ऐसे ही रिजेक्ट हो चुका था, और दूसरा और तीसरे में अगर हम लोग देखें तो आप क्या देखेंगे कि जो बी ऑप्शन है इसमें ए का टू है। बाकी को भी मैच कर लेते हैं हम लोग, जरा देख लेते हैं। सी में है पोटेशियम आयन और पोटेशियम आयन का दिया है four, that means plays an important role in opening and closing of stomata. Yes, यही तो होता है। और ये आप जान रहे हो कि फॉस्फोरिक एसिड है जिसमें एक H plus जो है वो निकल चुका है, तो H two P O four minus है and that is required for all phosphorylation reaction.
तो हो गया ना मैच। तो आप क्या देख रहे हैं, इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर बी, ए का टू, बी का वन, सी का फोर एंड डी का थ्री। तो इस तरीके से आप अपने कंफ्यूजन को दूर कर सकते हो और ऑप्शन से भी कई बार आप सही जवाब ढूंढ कर निकाल सकते हो। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर टू जो है ये आप देख रहे हो टीसीए साइकिल है, that is tri carboxylic acid cycle या जिसको हम लोग साइट्रिक एसिड साइकिल भी कहते हैं। तो इसमें आपको फाइंड आउट करना है पी क्यू आर एस और टी को। P Q R S T कहाँ पर है, तो यहाँ पर आप देख रहे हो P Q R S and T, P Q R S T. तो आप देख रहे हो इनका नाम तो लिखा है, तो फिर इसमें क्या आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ हम लोग देखें ऊपर के दो ऑप्शन में यहाँ दिया है ये कितने कार्बन का है, यानी कि ऑब्वियसली इनको भी फाइंड आउट करना है कि ये कितने कार्बन्स के हैं, है ना, कितने कार्बन के ये कंपाउंड है, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले पाइरुवेट जो तीन कार्बन का है, ये कन्वर्ट हुआ एसिटाइल कोएंजाइम ए जो कि दो कार्बन का है। अब यहाँ से शुरू होता है, सबसे पहले पी, पी में दिया है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। ये आपको लर्न होना चाहिए कि ये कितने कार्बन का होता है, जल्दी से बताइए। तो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जो है ये होता है चार कार्बन का कंपाउंड, मस्ट रिमेंबर, यानी कि पी जो है वो फोर कार्बन हो जाएगा। अब जरा ऑप्शन में देखते हैं कि पी फोर कार्बन किसमें किसमें है। तो ऑप्शन ए में आप देख रहे हो पी फोर कार्बन है, बी में तो पी सिक्स कार्बन है जो कि नहीं होगा, सी में पी टू कार्बन है ये भी नहीं होगा, और डी में आप देख रहे हो पी फोर कार्बन है। यानी कि अब आप ऑटोमेटिकली ये दो ऑप्शन को रिजेक्ट कर देंगे और ये दो ऑप्शंस में से अब आपको करेक्ट ऑप्शंस ढूंढने हैं। तो ये तो पी तो हो गया फोर कार्बन। अब आप जान रहे हो साइट्रिक एसिड क्यू है ना, एसिटाइल कोएंजाइम ए दो कार्बन का और ऑक्सैलो एसिटिक एसिड चार कार्बन का, ये दोनों मिला के बन जाते हैं क्या, citric acid, the first stable compound of the cycle. तो साइट्रिक एसिड कितने कार्बन का होता है, ऑब्वियसली छह कार्बन का होता है। तो अब हम लोग क्या देखते हैं कि Q इस ऑप्शन में भी सिक्स कार्बन है और इस ऑप्शन में भी सिक्स कार्बन है, यानी कि यहाँ से भी हमें पता नहीं चलेगा कि इन दोनों में से करेक्ट ऑप्शन क्या है। अब आगे की ओर हम लोग देखते हैं द थर्ड ऑप्शन आर, जिसमें है alpha ketoglutaric acid. Alpha ketoglutaric acid ये कितने कार्बन का होता है, तो ये पांच कार्बन का होता है। इससे पहले आपको पता है कि एक कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में रिलीज आउट हो जाता है, डीकार्बोक्सिलेशन होता है। तो यहाँ पर ये अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड पांच कार्बन का एंड then succinic acid जो है ये चार कार्बन का और मैलिक एसिड भी चार कार्बन का होता है। और ये ऑप्शन आपको कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन नंबर वन में, क्योंकि आर इज इक्वल टू यहाँ फाइव कार्बन है, यहाँ फोर कार्बन है, तो ये वैसे ही गलत हो गया, यानी कि सही ऑप्शन आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरह के क्वेश्चंस को भी ज़रूर प्रैक्टिस कर ले, अगर ये गलत भी हो गया हो तो इसको तुरंत रिवाइज कर ले।
चलिए नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में देखते हैं कि इसमें क्या पूछा जा रहा है। Find A B C and D. A B C and D आपसे पूछा जा रहा है। स्टार्च है वो कन्वर्ट हो रहा है माल्टोज में, यानी कि ये किसी एंजाइम के प्रेजेंट में हो रहा है। देन माल्टोज कन्वर्ट हो रहा है ग्लूकोज में with the help of enzyme C. दूसरी तरफ लैक्टोज है, ये बी की मदद से गैलेक्टोज और ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा है। और इस तरफ सुक्रोज है जो डी एंजाइम के प्रेजेंस में फ्रुक्टोज और ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा है। तो आपको सही ऑप्शन इसमें से आइडेंटिफाई करना है। ज़रा देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए है अमाइलेज, ये तो बिल्कुल सबको लर्न रहता है कि स्टार्च सलिवरी अमाइलेज के प्रेजेंस में माल्टोज में टूटता है। तो आप देखेंगे कि चारों के चारों ऑप्शन में ए में भी अमाइलेज है, इस बी ऑप्शन में भी ए अमाइलेज है, सी में भी ए अमाइलेज है और डी में भी अमाइलेज है। तो ये तो कंफर्म है कि दिस वन इज अमाइलेज, है ना। अब हम लोग इसमें देखते हैं। अब इसमें आप क्या देख रहे हो कि सबसे पहले अगर बी को देखें तो लैक्टोज शुगर जो है वो गैलेक्टोज और ग्लूकोज में टूटता है in the presence of B. तो बी क्या होना चाहिए? एक ऑप्शन में आप बी देख रहे हो माल्टोज, सॉरी माल्टेज है, दूसरे में भी माल्टेज है, तीसरे में इन्वर्टेज है और चौथे वाले में लैक्टेज है। तो ये कहीं ना कहीं मैच भी करता हुआ दिख रहा है आपको। लैक्टोज में लैक्टेज एंजाइम काम करेगा तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज में चेंज हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं हो सकता है ये ऑप्शन सही हो। आगे भी देख लेते हैं हम लोग एक बार, क्योंकि कभी भी एक दो करके नतीजे में नहीं पहुंचना चाहिए, हमेशा पूरा ऑप्शन पढ़ना चाहिए और पूरा एनालाइज करना चाहिए। तो माल्टोज में आप देख रहे हो कि अगर माल्टेज एंजाइम लग जाए तो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है और दो मॉलिक्यूल ग्लूकोज के बनते हैं। ठीक वैसा ही सुक्रोज में अगर इन्वर्टेज एंजाइम लग जाए तो वो फ्रुक्टोज और ग्लूकोज में टूट जाता है। यानी कहीं ना कहीं हमें अब लग रहा है कि ऑप्शन जो डी है वही करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question number four. Question number four आपसे क्या पूछा जा रहा है? The given figure represent the inheritance pattern of a certain type of traits in humans. ये जो गिवन फिगर है ये एक सर्टेन टाइप का इनहेरिटेंस पैटर्न शो कर रहा है, एक सर्टेन ट्रेट ह्यूमन में जो है उसको शो कर रहा है, जिसमें आप देख रहे हो मदर, एक तरफ मदर है, दूसरी तरफ फादर है। मदर से ये ट्रेट सन में जा रहा है और फादर से ये ट्रेट डॉटर में जा रहा है। तो आपको बताना है which one of the following condition could be an example of this pattern. इस पैटर्न का जिसमें मदर से ट्रेट सन में जाए और फादर से ट्रेट डॉटर में जाए, इस टाइप का पैटर्न हमें किस में देखने को मिलता है? Option A thalassemia, option B haemophilia, option C phenylketonuria, option D sickle cell anaemia. तो जल्दी से बताइए इसका सही जवाब क्या हो सकता है।
तो आप देखेंगे कि इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है option number B, that is haemophilia, because it is X linked recessive disorder. X linked recessive disorder है तो ये हमेशा आपको पता है कि मदर से सन को होने का चांस है, अगर मदर कैरियर हो या मदर हीमोफिलिक हो तो इन दोनों केसेस में सन के हीमोफिलिक होने का चांसेस होता है, जबकि डॉटर को हीमोफीलिया तभी हो सकता है जब मदर कैरियर हो या फादर तो हीमोफिलिक डेफिनेटली होना चाहिए, तभी जाकर ये डॉटर जो है वो क्या होगी, कैरियर या फिर हीमोफिलिक होगी। तो इस तरीके से एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर होने की वजह से आप देखते हो haemophilia will be the correct answer. चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं question number five, which of the following crop plant is not matching as correct pair with its variety. आपको बताना है इनमें से कौन से क्रॉप प्लांट जो है वो करेक्ट मैचिंग नहीं है। नॉट जहां आ जाए वहां पर थोड़ा सा ध्यान जरूर देंगे, जो नहीं है वो बताना है आपको। Wheat Himgiri, brassica Pusa Gaurav, cauliflower Pusa Komal, chilli Pusa Sadabahar, okra Pusa Savani. तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन या मैचिंग नहीं है। ऑप्शन देख ले जरा, ओनली वन, बी जो है two and three, two and three, option C देख ले only three and D two and four. जल्दी से बताइए। Wheat Himgiri, brassica Pusa Gaurav, cauliflower Pusa Komal, chilli Pusa Sadabahar, okra या भिंडी जिसको कहते हैं पूसा सावनी। तो इनमें से आपको कौन सा पेयर सही नहीं लग रहा है ये पढ़ते के साथ आपको पता हो जाना चाहिए, दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए और, और अपने आंसर को आपको ऑप्शन से मैच कराना चाहिए। तो आप देखेंगे कि इसका जो सही जवाब है वो है option number C, that is only three, that is cauliflower Pusa Komal. Pusa Komal जो है ये आप काउ पी का जानते हो कि वैरायटी है, ना कि कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर का हम लोगों ने पूसा स्नोबॉल देखा है, है ना, Pusa Shubhra and Pusa snowball के वन, तो ये इसका नहीं है। तो ये बिल्कुल लर्न रखें बच्चों, और याद रखें कि आप जितनी अच्छी तरीके से उसको लर्न रखेंगे उतना कंफ्यूजन कम होगा, क्योंकि इस चैप्टर से जो क्वेश्चंस आते हैं वो कुछ इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। आई होप आज के भी प्रैक्टिस टेस्ट में आपको मैक्सिमम मार्क्स आए, और जो भी क्वेश्चन गलत हो रहा है उसको बिना देर किए आज के आज ही कंप्लीट करें। चलिए तो मिलते हैं कल हम लोग विथ न्यू प्रैक्टिस सेट।